हेलो बच्चा लोग, क्वेश्चन में पूछा गया है हमसे that is यहाँ पे हमसे पूछा गया है कि consider the following compounds, species दिए, साइनाइड पॉजिटिव दिया, साइनाइड नेगेटिव दिया, NO दिया, cyanide, which will have highest bond order. तो देखिए, एक तो हम जानते हैं कि bond order को निकालने का क्लासिकल तरीका क्या है कि bond order क्या होता है, ये आपके पास होता है हाफ, यहाँ पे आ जाएगा number of bonding electron minus आपके पास क्या जाएंगे number of anti bonding electron. ये थोड़ा सा लेंथी मेथड है, लेकिन एक हमारे पास ट्रिक्स है जो इलेक्ट्रॉन के ऊपर बेस है। यहाँ से आएगा 14, यहाँ पे आएगा 13, 12, यहाँ से आ जाएगा 11, 10, यहाँ से आ जाएगा 9, यहाँ से आ जाएगा 8, यहाँ पे आ जाएगा 15, यहाँ पे आ जाएगा 16, यहाँ से आ जाएगा 17, 18, यहाँ से आ जाएगा 19, यहाँ से आ जाएगा 20। तो 14 के लिए bond order कितना होता है 3.0, 0.5 0.5 कम करते जाओ, 2.5 आ जाएगा, 2.0 आ जाएगा, 1.5 आ जाएगा, 1.0 आ जाएगा, 0.5 आ जाएगा और यहाँ से आ जाएगा 0.0। ऊपर जाएंगे 2.5, यहाँ से आ जाएगा 2.0, यहाँ पे आपके पास आ जाएगा 1.5, यहाँ से आ जाएगा 1.0, यहाँ से आ जाएगा 0.5, यहाँ से आ जाएगा 0.0। तो पहले देखते हैं NO दिया हुआ है, NO में कितने आ जाएंगे, नाइट्रोजन के पास होते हैं 7, ऑक्सीजन के पास 8, कितने हो गए 15। 15 के लिए bond order कितना है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिया that is 2.5, तो bond order कितना बन गया 2.5। साइनाइड नेगेटिव की बात करें, कार्बन के पास कितने हैं 6, नाइट्रोजन के पास कितने हैं 7 इलेक्ट्रॉन, एक और आ गया तो कितना बन गया यहाँ से, यहाँ पे आपके पास कितना बन गया that is 14। Bond order कितना आ गया यहाँ पे 3 bond order 14 के लिए। अब करते हैं साइनाइड पॉजिटिव, साइनाइड पॉजिटिव एक कम है साइनाइड से, तो साइनाइड में कितने होंगे 7 प्लस 6 कितने होंगे 13। 13 के लिए bond order कितना आ गया, यहाँ से आ गया 2.5, यहाँ पे कितना हो जाएगा 13, एक माइनस हो गया, माइनस आ गया 12, bond order कितना आ गया अगेन आपके पास that is 2.12 के लिए होगा 2.0। तो यहाँ पे देखिएगा 12 के लिए जो bond order होगा वो आपके पास कितना जाएगा 2.0। तो हमें पूछा हुआ हाईएस्ट bond order कितना होगा, हाईएस्ट bond order जो है वो साइनाइड नेगेटिव के लिए बन रहा है, तो आंसर क्या बनेगा that is your second option. तो thank you, kindly like and subscribe my channel.